डोनेट कार्ट और वोईस अफ स्लम जुड़कर दिल्ली और नॉड़ा के स्लम्स में गरीबों को फ्री ओक्सिजन सप्लाइज प्रोवाइट करने का प्रयास कर रहे हैं। दिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ट पे अभी डोनेट करें। इन गरीब परिवारों का सहारा बनी। इसकी पूरी जानकारी आपको इस हम वीडियो में देने जा रहे हैं। सबसे पहले इस गाड़ी को देखें। नाम है जीप रेंगलर कीमत भी 53,90,000 से भारत में शुरू होती हैं। लेकिन ये गाड़ी भी 12,21,000 की कीमत के साथ शुरू होने वाले थार के सामने पानी भरती नजार आ रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों तो ये जान लीजे। आप आठ और मॉडल्स का भी टेस्ट किया गया था। थार के इस बेस वेरियंट्स में 1.5 लीटर 3 सिलिंडर इंजिन दिया जाएगा। साथ ही ये कार मैनुवल और आटोमेटिक गेर बॉक्स ऑप्शन के साथ आएगी। ये कार चार वील ड्राइब के साथ नहीं आएगी। कार में रियर वील ड्राइब सिस्टम दिया जाएगा। कमपनी ने मीडिया को एक ब्रेफिंग के दौरान बताया कि साल 2026 का कमपनी 9 नए प्रोड़क्ट लाँच करेगी। इन प्रोड़क्ट्स में 5 डोर थार भी मौझूद होगी। 5 डोर थार कब लाँच होगी इसकी टाइमलेंज शेयर नहीं की गई है। लेकिन माना जा रहा है कि ये कार 2023 से 2026 के बीच लाँच हो सकती है। लेकिन कुल मिलाकर जो एक खबर है वो अपने आप में बहुत शांदार और जांदार खबर है कि भारत की सोदेशी निर्माण कमपनी की गाड़ी जो है वो विदेशी कमपनियों की गाड़ियों से कहीं बहतर क्रेस्टिस्ट में परफॉर्म कर रही है। अमेरिकी कमपनियों की गाड़िया में भारत में निर्मित कार के आगे पानी भरती नजार आ रही है। और इसी क्रेस्टिस्ट में महिंद्रा जिसकी सोदेशी निर्मित कार है थार वो अपने सर्वोच्य प्रदर्शन के कारण पुरे देश दुनिया में चर्चा का विश्य बनी हुई है। भारत तक